Hello students, maths class third और आज का हमारा टॉपिक है division of a three digit number by a one digit number. Division करेंगे थ्री डिजिट नंबर को किससे डिवाइड करना है? वन डिजिट के नंबर से डिवाइड करना है। हमारा पेज नंबर है सेवेंटी एट। तो यहाँ पे हमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। Divide the following and write dividend, divisor, quotient and remainder. Divide करना है इन्हें और क्या राइट करना है? Dividend, divisor, quotient and remainder. ये आपने राइट करने हैं डिवाइड करने के बाद। तो ए पार्ट हम सोल्व करने जा रहे हैं। ए पार्ट में हमें स्टेटमेंट गिवन है, डिवाइड करना है 585 को टू से डिवाइड करना है। टू से डिवाइड करेंगे 585 को। तो टू से डिवाइड करेंगे तो हमने पहले क्या चेक करना है कि फर्स्ट डिजिट क्या है। फर्स्ट डिजिट है फाइव, फर्स्ट डिजिट है फाइव, तो फाइव हमने टू की टेबल कहाँ तक पढ़नी है? फाइव तक। टू की टेबल में हम कहाँ तक जाएँगे? फाइव तक जाएँगे। तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर और टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स तो फाइव से ज्यादा होगी, तो हम उससे एक स्टेप बैक आएँगे और टू टू जा फोर और टू कहाँ लिखेंगे? यहाँ लिखेंगे और टू टू जा फोर लिखेंगे हम फाइव के नीचे और इसे माइनस करेंगे। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, हम इसे माइनस करेंगे, फाइव माइनस फोर वन, ऊपर से हम डिजिट लेके आए एट, एट लेके आए। अब क्या बन गया यहाँ पे? एटीन। क्या बन गया? एटीन। अब हमने टू की टेबल पढ़नी है एटीन तक। कहाँ तक जाएँगे? टू की टेबल में एटीन तक जाएँगे। तो टू नाइन जा होता है एटीन, टू नाइन जा एटीन। या तो वो नंबर हमें पूरा पूरा मिले या उससे हमने थोड़ा सा कम पे जाना है। तो हमें एटीन मिल गया, टू नाइन जा एटीन होते हैं, तो एटीन माइनस एटीन करेंगे तो आएगा जीरो बचेगा यहाँ पे। ऊपर से हम डिजिट लेके आए हैं फाइव, फाइव लेके आए। अब हमने टू की टेबल में फिर अगेन हम फाइव पे जाएँगे तो टू टू जा फोर, टू फाइव, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स तो ज्यादा हो गई, सिक्स तो फाइव से बड़ा नंबर है, तो हम कितने पे जाएँगे? टू टू जा फोर। कितने पे डिवाइड करेंगे? टू पे। तो टू टू जा फोर होते हैं तो फाइव के नीचे फोर आया, माइनस करेंगे फाइव में से फोर, तो वन क्या बच गया? रिमाइंडर, क्योंकि आगे कोई डिजिट नहीं है नीचे लाने के लिए। तो लास्ट में जब वन जो बचता है वो रिमेनिंग यहाँ पे, तो वो क्या होता है? रिमाइंडर। तो हमने ये कह रहे थे स्टेटमेंट में हमें गिवन था कि आपने बताना है कि राइट करना है आपने dividend, divisor, quotient and remainder, ये सभी आपने क्या करने हैं? राइट करने हैं। तो हम राइट करेंगे। डिविडेंड क्या होता है? जिसको हम डिवाइड करते हैं वो होता है डिविडेंड। जिसको हम डिवाइड करते हैं, जैसे 585 यहाँ पे क्या था? डिविडेंड, तो 585 है डिविडेंड। देन डिविजर लिखना है। डिविजर यानी कि जिसके द्वारा डिवाइड किया जाता है, जिस नंबर से हम डिविडेंड को डिवाइड करते हैं वो होता है डिविजर। तो टू क्या है? डिविजर। देन क्वोशेंट, डिवीज़न करने के बाद, डिविडेंड को डिवीजर से डिवाइड करने के बाद जो रिज़ल्ट निकल के आता है, मीन्स जो आंसर आता है वो क्या होता है? क्वोशेंट। यानी कि 292 क्या है? क्वोशेंट। उसके बाद जो रिमेनिंग बचता है सॉल्व करने के बाद जो रिमेनिंग बचता है वो क्या होता है? रिमाइंडर। तो यानी कि रिमाइंडर क्या है यहाँ पे हमारा? वन। रिमाइंडर है वन। तो इसी टाइप से हम नेक्स्ट पार्ट सोल्व करेंगे। बी पार्ट में हमें 721 को सिक्स से डिवाइड करना है। बी पार्ट सोल्व करके दिखाएँगे आपको। 721 लिखेंगे और यहाँ पे सिक्स। ये हमारा डिविडेंड है और ये क्या है? डिविजर। ये डिविडेंड डिविडेंड को हम अंदर लिखते हैं और डिविजर को हम यहाँ पे लिखते हैं। तो अब हम डिवाइड करेंगे। फ़र्स्ट डिजिट क्या है हमारा? सेवन। फ़र्स्ट डिजिट हमने चेक किया सेवन। सिक्स की टेबल में हमने कहाँ तक पहुँचना है? सेवन तक पहुँचना तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व। सिक्स टू जा ट्वेल्व क्या होगी? ज़्यादा होगी सेवन से, तो कितने पे जाएगा? वन पे। सिक्स वन जा सिक्स, सेवन में से सिक्स माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? वन। वन बचा, ऊपर से डिजिट लेके आए टू। अब कितना बन गया यहाँ पे? ट्वेल्व बन गया। ट्वेल्व बन गया तो सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू यहाँ लिखेंगे और ट्वेल्व कहाँ लिखेंगे? यहाँ नीचे। माइनस करेंगे ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व ज़ीरो। अब ऊपर से हम डिजिट लेके आए हैं वन। क्या लेके आए हम ऊपर से? वन लेके आए, क्योंकि यहाँ पे क्या रह गया था? वन रह गया था, वन लेके आए। अब देखते हैं कितने पे जाएगा। वहाँ यहाँ पे कितना बन गया? वन बन गया। तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स तो यहाँ पे अगर वन पे जाता है, अगर वन पे जाते हैं हम सिक्स की टेबल में वन पे जाते हैं तो सिक्स वन जा सिक्स क्या हो गया? आ, वन से बड़ा हो गया। तो बड़ा तो हम करते नहीं, तो हम क्या जाएँगे उससे एक स्टेप बैक जाएँगे। एक स्टेप बैक जाएँगे तो सिक्स सिक्स ज़ीरो जा कितने होते हैं? ज़ीरो। यानी कि सिक्स वन जा से पहले सिक्स सिक्स वन जा सिक्स, ये तो फ़र्स्ट होता है। और इससे पहले अगर देखा जाए तो क्या आता है? सिक्स ज़ीरो जा ज़ीरो, ज़ीरो होते हैं तो यानी कि हमें ये कितने पे जाएँगे, हम कितने पे डिवाइड करेंगे? ज़ीरो पे। और डिवाइड यहाँ पे हम ज़रूर करेंगे क्योंकि ये अभी हम इस डिवाइड क्यों करेंगे? क्योंकि हम ऊपर से डिजिट लेके आए हैं, या तो आप करो डिवाइड नहीं हो रहा तो इसलिए हम यहाँ पे क्या लगा रहे हैं? ज़ीरो। या फिर आप ये भी कह सकते हो कि हमने इसको किस पे डिवाइड किया? ज़ीरो पे डिवाइड किया और यहाँ पे ज़ीरो आया, क्योंकि ज़ीरो पे कितना होता है? ज़ीरो ही होता है, तो यहाँ पे भी ज़ीरो आएगी। ये वाली ज़ीरो कहाँ जाएगी? यहाँ पे, और ये वाली ज़ीरो यहाँ पे। और माइनस करेंगे, वन माइनस ज़ीरो किया वन, तो ये क्या आ गया? रिमाइंडर आ गया। वन कितना आ गया? रिमाइंडर आ गया। आप इसको इस टाइप से ज़ीरो से डिवाइड करके भी दिखा सकते हो, और आप ये भी कह सकते हो कि लास्ट में ये डिवाइड नहीं हो रहा, वन छोटा है सिक्स से और वन अपने ऊपर से डिजिट उतारा है, तो इसलिए ना डिवाइड होने के नाम की भी हम यहाँ पे क्या लगा देते हैं? ज़ीरो लगा देते हैं। तो आंसर है जो क्वोशेंट है, जो रिज़ल्ट क्या निकल के आया वन हंड्रेड ट्वेंटी, और रिमाइंडर कितना बचा है? वन। तो हम यहाँ पे लिखेंगे डिविडेंड जिसको डिवाइड कर रहे हैं वो होता है डिविडेंड यानी कि 721 डिविजर जिसके साथ डिविडेंड को डिवाइड करते हैं वो होता है डिविजर यानी कि सिक्स और जो रिज़ल्ट निकल के आता है, जो आंसर होता है, वो है क्वोशेंट क्वोशेंट है 120 एंड लास्ट में जो रिमेनिंग बचता है वो होता है रिमाइंडर तो यहाँ पे रिमाइंडर आया है वन तो हमने ये सभी बताने थे। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट है। नेक्स्ट पार्ट है D part E part F part G part and H part ये आप खुद से ट्राई करोगे और आपने सभी में क्या करना है? Step by step dividend divisor quotient and remainder सभी आपने बताने हैं और राइट करने हैं। सेम ऐसे ही नेक्स्ट पेज है। नेक्स्ट पेज पे भी डिवीज़न के क्वेश्चन है पेज नंबर सेवेंटी नाइन यहाँ पे भी आपने फोर डिजिट नंबर को वन डिजिट के साथ डिवाइड करना है तो यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन सोल्व करके दिखाते हैं। फ़र्स्ट ए पार्ट है 2396 को थ्री से डिवाइड करना और यहाँ पे आपने क्या बताना quotient and remainder only quotient and remainder बताना है डिविडेंड और डिवीजन नहीं बताने। ये डिविडेंड है और ये डिवीजर है और ये नहीं बताने, ये नहीं राइट करने, आपने राइट करने ओनली क्वोशेंट एंड रिमाइंडर तो आप इसको डिवाइड करोगे, एक पार्ट इसका सोल्व करके दिखाते हैं। डिवीज़न चाहे हम थ्री डिजिट को कर रहे हैं या फिर हम फोर डिजिट नंबर को कर रहे हैं तो बिल्कुल सेम होती है। हमारे क्या होते हैं, सभी स्टेप बिल्कुल सेम होते हैं, कोई डिफरेंट नहीं होता। बस यहाँ पे क्या होगा, एक डिजिट एक्स्ट्रा होगा तो एक डिजिट एक स्टेप एक्स्ट्रा यहाँ पे हो जाएगा, डिवीज़न थोड़ी सी लेंथी हो जाएगी, एक स्टेप और हम नीचे लेके आएँगे, एक डिजिट और आगे हम बढ़ाएँगे तो इसको क्या होगा, थोड़ी सी लेंथ बनेगी, अदरवाइज़ इसमें कोई चेंज नहीं होगा। तो एक क्वेश्चन हम सोल्व करते हैं, ए पार्ट 2396 को थ्री से डिवाइड करेंगे यहाँ पे। ए पार्ट सोल्व कर रहे हैं। 2396 डिवाइड बाय थ्री थ्री से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हम फ़र्स्ट डिजिट ले लेते हैं, फ़र्स्ट डिजिट है टू तो यहाँ पे डिवाइड करना हमने थ्री से और यहाँ पे गिवन है टू तो हम डिवाइड नहीं कर सकते, थ्री वन जा क्या होगा, थ्री होगा, अगर वन पे भी जाएँगे तो टू से क्या होगा, थ्री बड़ा होगा। तो हम स्टार्टिंग में आ, अपनी कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग कितने भी हम यहाँ पे डिजिट ले सकते होते हैं। तो हम यहाँ पे हमने फिर क्या लिया, टू पे डिवाइड नहीं हो रहा था, टू थ्री से छोटा था, डिवीजर से बड़ा नंबर ही होना चाहिए जो हम यहाँ पे लेते हैं फ़र्स्ट टाइम, वो क्या होना चाहिए, डिवीजर से बड़ा होना चाहिए। तो टू तो छोटा था तो हमने क्या ले लिया, एक डिजिट और इसके साथ में ऐड कर लिया, एक डिजिट और हमने एक्स्ट्रा ले लिया, तो ये कितना बन गया, टू टू डिजिट अब जब हमने लिए ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री बन गया। तो अब हमने थ्री की टेबल में कहाँ तक पहुँचना है, ट्वेंटी थ्री तक पहुँचना है। तो थ्री सेवन जा होते हैं ट्वेंटी वन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर तो ज्यादा हो गए, तो हम कितने पे जाएँगे? थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, तो यहाँ लिखेंगे सेवन और यहाँ ट्वेंटी वन। माइनस करेंगे ट्वेंटी थ्री में से ट्वेंटी वन माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? टू, यानी कि थ्री में से वन माइनस किया टू, और टू में से टू माइनस किया जीरो, तो कितने बचे? टू बच गए। ऊपर से डिजिट उतार के लेके आए नाइन। अब कितना बन गया यहाँ पे? ट्वेंटी नाइन बन गया। अब थ्री की टेबल में हमने कहाँ तक पहुँचना है? ट्वेंटी नाइन तक। थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री टेन जा थर्टी, थ्री टेन जा कितने हो गए? थर्टी हो गए, तो टेन पे तो ज्यादा हो गया, यानी कि कितने पे डिवाइड करेंगे हम? नाइन पे। थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, माइनस करेंगे ट्वेंटी नाइन में से ट्वेंटी सेवन माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? टू। टू बचा यहाँ पे, ऊपर से एक डिजिट और अभी रहता है सिक्स, उसको हम लेके आएँगे। जब तक यहाँ पे सभी डिजिट नहीं खत्म हो जाते तो हम नीचे लेते लेके आएँगे डिजिट उतार के स्टेप बाय स्टेप, एक नेक्स्ट स्टेप में, एक नेक्स्ट स्टेप में हर बार हमने ओनली वन डिजिट को ही नीचे लेके आना होता है। अब हम ट्वेंटी सिक्स बन गए यहाँ पे, अब थ्री की डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी सिक्स को थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन तो ज्यादा हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स से, तो कितने पे डिवाइड करेंगे अब एट, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, माइनस करेंगे ट्वेंटी सिक्स में से ट्वेंटी फोर माइनस करेंगे तो कितना आया? टू, तो कितना बचा रिमाइंडर। यहाँ पे हमने क्या बताना था? क्वोशेंट बताना था, तो क्वोशेंट क्या होगा? Quotient is seven hundred ninety eight. ये जो रिजल्ट आता है डिवाइड करने के बाद वो होता है क्वोशेंट, एंड जो ये रिमेनिंग बचता है वो होता है रिमाइंडर। तो रिमाइंडर कितना बचा है? टू। यही हमने बताने थे क्वोशेंट एंड रिमाइंडर। तो इसी टाइप से इसके ये भी आपने सभी पार्ट सोल्व करने हैं। Four digit, four digit number by one digit number, सभी पार्ट आपने आई तक सोल्व करने हैं। Thank you.